IBPS भर्ती का पाँच हज़ार तीन सौ इक्यावन पदों पर notification जारी हुआ है। आवेदन शुरू हो चुके हैं। IBPS में पाँच हज़ार तीन सौ इक्यावन पदों पर notification जारी हो गया है, जिसके लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू हो गए हैं। IBPS भर्ती के तहत स्पेशलिस्ट ऑफिसर के आठ सौ छियानवे, वहीं प्रोबेशनरी ऑफिसर के चार हज़ार चार सौ पचपन पदों पर notification जारी कर दिया गया है। इस भर्ती में ऑनलाइन मोड से आवेदन मांगे गए हैं। वहीं IBPS भर्ती में आवेदन शुल्क की बात करें तो अन्य पिछड़ा वर्ग और सामान्य वर्ग और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए आठ सौ पचास रुपये आवेदन शुल्क रहने वाला है, जबकि अन्य वर्गों के लिए एक सौ पचहत्तर रुपये आवेदन शुल्क रहने वाला है। IBPS भर्ती के लिए आयु सीमा की बात करें तो न्यूनतम बीस वर्ष, अधिकतम तीस वर्ष रखी गई है। आयु की गणना एक अगस्त के अनुसार की जाएगी। बाकी जो भी रिजर्व कैटेगरी है उनको आयु सीमा में छूट दी जाएगी। IBPS भर्ती के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो प्रोबेशनरी ऑफिसर पद के लिए ग्रेजुएशन, वहीं स्पेशलिस्ट ऑफिसर के लिए संबंधित क्षेत्र में डिप्लोमा होना चाहिए। जिस चयन प्रक्रिया में tier first exam, tier second exam, उसके बाद में इंटरव्यू, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। वहीं आवेदन फॉर्म शुरू एक अगस्त 2024 से हो गए हैं। अंतिम तिथि की बात करें तो 28 अगस्त 2024 रहने वाली है।